नमस्कार, वक्त चला है रेवाड़ी की रात की बड़ी खबरों का। तो रेवाड़ी में एक दिल दहलाने वाली घटना सामने आई है। गला रेत कर हत्या की गई है। रेवाड़ी में व्यक्ति की गला रेत कर हत्या, तिरपाल में बांधकर जोड़ में फेंका, पास में खड़ा मिला टेंपो, लेकिन फिर भी पुलिस की लापरवाही देखी गई है। रेवाड़ी जिले में एक शख्स की अज्ञात लोगों ने गला रेत कर हत्या कर दी है। उसका शव ठिकाने लगाने के लिए गांव गोकलगढ़ के जोड़ में तिरपाल से बांधकर फेंक दिया। ग्रामीण दो दिन तक लावारिस टेम्पो खड़ा देख पुलिस को सूचित करते रहे, लेकिन पुलिस सिर्फ लोडिंग टेम्पो ही समझकर वापस लौट गई। शुक्रवार को महिला द्वारा जोड़ में शव पड़ा होने की सूचना देने के बाद पुलिस के भी होश उड़ गए। सूचना के बाद सदर थाना पुलिस के अलावा सीआई की टीमें भी मौके पहुंची। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिया है। रेवाड़ी जिले के गांव रामहड़ का रहने वाला अरविंद, जिसकी उम्र 45 साल करीब है, लोडिंग टेम्पो चलाता था। तीन दिन पहले घर से टेम्पो लेकर निकला था, लेकिन वापस नहीं लौटा। परिजनों ने उसकी हर संभव तलाश की, लेकिन पता नहीं चल पाया। परिजनों ने उसकी गुमशुदगी की सूचना पुलिस को भी दी। रेवाड़ी शहर से सटे गांव गोकलगढ़ में कालूवास की तरफ जाने वाले कच्चे रास्ते पर एक लोडिंग टेम्पो पिछले दो दिनों से लावारिस खड़ा हुआ था। गांव के लोगों ने इसकी सूचना पुलिस को दी। पुलिस मौके पर पहुंची और लोडिंग टेम्पो की चाबी निकालकर साथ ले गई। गुरुवार को फिर से ग्रामीणों ने पुलिस को सूचना दी। पुलिस कुछ देर टेम्पो के पास रुकी और लौट गई। शनिवार की दोपहर एक महिला ने लोडिंग टेम्पो के पास ही जोड़ में तिरपाल में बंधी एक लाश देखी। ग्रामीणों को इसकी जानकारी दी गई। इसके बाद पुलिस को सूचित किया गया। सूचना के बाद पुलिस मौके पहुंची और तो शव जोड़ में पड़ा हुआ था। जिस जगह लोडिंग टेम्पो खड़ा था उसके पास ही छोटे से गड्ढे में पानी भरा हुआ था। टेम्पो के टायर इसी गड्ढे में फंसे हुए थे। अंदेशा लगाया जा रहा है कि टेम्पो गड्ढे में फंसने के बाद ही आरोपियों ने लाश को निकालकर जोड़ में फेंक दिया। जिस तिरपाल और रस्सी से शव बंधा हुआ था वह भी लोडिंग टेम्पो का ही है। अरविंद की गर्दन तेजधार हथियार से कटी मिली है। सूचना के बाद मौके पहुंची सदर थाना पुलिस व सीआई की टीम पूरे मामले की जांच में जुटी है। हालांकि अभी साफ नहीं हो पाया है कि अरविंद की हत्या किसने और क्यों की गई है। जैसे कोई खबर आएगी हम आपको अपनी खबरों में ज़रूर बताएंगे। आज की खबरें यहीं तक, फिर मिलेंगे हम इसी समय। देखते रहिए हमारे चैनल को, देखना ना भूलें। धन्यवाद।